नमस्कार दोस्तों, आज इस वीडियो में व्हाट्सएप के फाइव टॉप न्यू फीचर्स के बारे में बात करने वाले हैं। तो आपको सबसे पहले है व्हाट्सएप को प्ले स्टोर से अपडेट कर लेना है। अपडेट करने के बाद में आपको अपने व्हाट्सएप पर आना है। अपडेट करने के बाद आपको व्हाट्सएप में आना है। व्हाट्सएप पर आने के बाद आपको इस प्रकार का इंटरफेस देखने को मिलता है। तो आपको लेफ्ट साइड में देखने को मिलेगा कि एक नया आइकन है वो देखने को मिल रहा है। पहले इस आइकन के स्थान पर है कैमरे का आइकन है वो देखने को मिलता था, लेकिन अब कैमरे का आइकन है सर्च बार की तरफ है दिखाया जा रहा है। तो जो नया आइकन आ रहा है, पहले इस अपडेट के बारे में बात करते हैं। तो जो नया आइकन है वो है कम्युनिटी से संबंधित है। कम्युनिटी का मतलब ये है कि आप एक से अधिक सदस्यों को मैसेज है वो भेज सकते हैं। अब आप किस प्रकार मैसेज भेजेंगे उसके बारे में बात करते हैं। तो जिस प्रकार आप व्हाट्सएप ग्रुप के अंदर सदस्य जोड़ते हैं तो मैक्सिमम सदस्य है 512 आप एक ग्रुप के अंदर जोड़ सकते हैं और आप कम्युनिटी के अंदर है ग्रुप जोड़ सकते हैं। तो ग्रुप है मैक्सिमम आप 21 ग्रुप जोड़ सकते हैं, मतलब एक ग्रुप के अंदर 512 सदस्य हैं तो 21 ग्रुप के अंदर है
दस हज़ार सात सौ बावन।
सदस्य जुड़ सकते हैं। एक साथ आप
दस हज़ार सात सौ बावन।
सदस्य को जोड़ सकते हैं और एक मैसेज है सभी तक है पहुंचा सकते हैं। तो ये ज़्यादा ज़रूरत है स्कूल कॉलेज है या फिर ज़्यादा सदस्य हैं को मैसेज भेजते हैं उनको ज़रूरत पड़ती है तो उनके लिए कम्युनिटी है ज़्यादा उपयोगी हो सकती है। ये सभी के लिए उपयोगी है, लेकिन जो स्कूल चला रहे हैं कॉलेज चला रहे हैं उनके लिए उपयोगी है। तो स्कूल वाले या कॉलेज वाले एक मैसेज के माध्यम से ही सभी स्टूडेंटों तक है सूचना है वो पहुंचा सकते हैं। ये कम्युनिटी है बहुत उपयोगी होने वाला है और जितने भी दोस्त है अपने दोस्तों के साथ है ग्रुप बनाकर है कम्युनिटी भी बना सकते हैं। तो आप कम्युनिटी किस प्रकार बनाएंगे, आपको स्टार्ट your community पर टैप करना है। तो उसके बाद आप अपनी कम्युनिटी का नाम रख सकते हैं, कम्युनिटी डिस्क्रिप्शन है लिख सकते हैं। कम्युनिटी ऐड करने के बाद आप मैक्सिमम 21 ग्रुप है ऐड कर सकते हैं। तो व्हाट्सएप की नई कम्युनिटी ये थी, आपको पहला फीचर है वो बता दिया है। व्हाट्सएप का सेकंड फीचर ये है कि आप जिस प्रकार यूट्यूब चैनल और टेलीग्राम चैनल पर जिस प्रकार पोल रखते हैं उसी प्रकार है अब आप व्हाट्सएप पर भी पोल रख सकते हैं। अपने फ्रेंड को है पोल है, किसी क्वेश्चन का पोल रखकर आप क्वेश्चन पूछ सकते हैं या फिर ग्रुप के अंदर है कोई भी सवाल है पोल के माध्यम से आप पूछ सकते हैं। तो आप अपने ग्रुप या दोस्त को किस प्रकार है पोल रखेंगे, तो आपको अपने फ्रेंड या ग्रुप में अंदर आ जाना है। जहां आप मैसेज टाइप करते हैं उसी स्थान पर आपको एक आइकन देखने को मिलेगा, उस आइकन पर आपको टैप करना है। तो आप नीचे नीचे देखेंगे कि पोल का भी आपको ऑप्शन दिया गया है। सिंपली आपको पोल पर है टैप करना है। पोल पर टैप करने के बाद आप कोई भी क्वेश्चन है वो लिख सकते हैं और जो ऑप्शन है वो सेट कर सकते हैं। आप एक क्वेश्चन के मैक्सिमम है बारह ऑप्शन है रख सकते हैं और अपने दोस्त और जो ग्रुप है उनके अंदर है भेज सकते हैं। तो जो एक क्वेश्चन है वो मैं आपको टाइप करके बता रहा हूँ। मैंने एक ऐसे ही क्वेश्चन है टाइप किया है और आप मैक्सिमम है उसके बारह ऑप्शन रख सकते हैं और सिंपली अपने फ्रेंड या ग्रुप के अंदर सेंड कर सकते हैं।
तो आप इस प्रकार है अपने व्हाट्सएप ग्रुप या फ्रेंड के साथ है पोल है वो क्रिएट कर सकते हैं, व्हाट्सएप पर भेज सकते हैं। जो भी क्वेश्चन का आंसर करना चाहते हैं तो जितने भी दोस्त हैं वो आंसर करेंगे तो आपको भी देखने को मिलेगा और जितने ग्रुप के सदस्य हैं उनको भी देखने को मिलेगा। तो ये व्हाट्सएप का सेकंड फीचर था। अब व्हाट्सएप के थर्ड फीचर के बारे में बात करते हैं। व्हाट्सएप का थर्ड फीचर ये है कि आप किसी का नाम सेव किए बिना आप है उनको ऐड कर सकते हैं। तो किस प्रकार ऐड करेंगे उनके बारे में और जानते हैं। तो आपको राइट साइड में थ्री डॉट है, उस पर क्लिक करना है और सेटिंग के अंदर जाना है और ऊपर ही ऊपर है आपको देखने को मिलेगा क्यू आर। क्यू आर पर आपको सिंपली टैप करना है और टैप करने के बाद आपके पास है क्यू आर आ जाएगा। यदि आप किसी दूसरे के साथ जुड़ना चाहते हैं तो आप अपना क्यू आर दे सकते हैं और आप किसी दूसरे को जोड़ना चाहते हैं तो आप स्कैन है वो करके जो ओके करना है आपको, तो आप स्कैन करके ऐड कर सकते हैं। बिना नंबर ऐड किए हुए आप सेव कर सकते हैं। तो व्हाट्सएप का तीसरा फीचर ये था। अब हम व्हाट्सएप के फोर्थ फीचर के बारे में बात करने वाले हैं। तो व्हाट्सएप का फोर्थ फीचर ये है कि आप अपने दोस्त को फ़ोटो भेजते हैं या किसी ग्रुप के अंदर है फ़ोटो भेजते हैं तो वो एक बार देखने के बाद है ऑटोमेटिक है डिलीट हो जाएगी। आप जिसको भी फ़ोटो भेज रहे हैं वो एक बार ही उस फ़ोटो को देख पाएगा। तो आप ये किस प्रकार है भेज सकते हैं, आप फ़ोटो वीडियो दोनों भेज सकते हैं। सामने वाला एक ही बार उसको देख सकता है, उसके बाद ऑटोमेटिक है डिलीट हो जाएगी। मान लीजिए आप अपने दोस्त को है फ़ोटो भेज रहे हैं और वो दोस्त एक बार ही उस फ़ोटो को देख सकता है। या तो आप फ़ोटो क्लिक कर सकते हैं या अपनी गैलरी से एक फ़ोटो चूज कर सकते हैं। तो मैं एक फ़ोटो चूज कर रहा हूं अपनी गैलरी से। तो आप देख सकते हैं कि मैंने एक फ़ोटो है अपनी गैलरी से चूज कर ली है और आपको फिर नीचे की तरफ एक दिखाई दे रहा है, उस पर आपको सिंपली टैप करना है और ओके कर देना है। ओके करने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर एक सेलेक्ट हो गया है और सिंपली आपको भेज देना है। अब आपकी फ़ोटो चली गई है, आपका फ्रेंड है उसको एक बार ही देख सकता है और देखने के बाद ऑटोमेटिक है डिलीट हो जाएगी। तो आप इस प्रकार है एक फ़ोटो एक वीडियो भेज सकते हैं, सामने वाला एक बार ही उसको देख सकता है, एक बार देखने के बाद ऑटोमेटिक है वीडियो या फ़ोटो है डिलीट हो जाती है। तो व्हाट्सएप के पांचवें फीचर के बारे में बात करने से पहले सभी दोस्तों से रिक्वेस्ट है, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और वीडियो को दोस्तों तक शेयर जरूर करें। पांचवा फीचर ये है कि आप जब भी स्टेटस पहले लगाते थे और उसमें लिंक ऐड करते थे तो जो भी आपका दोस्त है या फिर जो भी स्टेटस देखने वाला है उस पर लिंक पर टैप करता था तो सामने वाला है उस लिंक पर नहीं पहुंच पाता था। लेकिन व्हाट्सएप के नए अपडेट के अंदर है आप है स्टेटस के अंदर है लिंक ऐड करते हैं तो जैसे ही सामने वाला उस लिंक पर टैप करता है तो वो सीधा लिंक पर पहुंच जाता है। तो आप किस प्रकार लिंक ऐड करेंगे वो आपको बता देता हूं। आपको स्टेटस पर प्लस पर करना है प्लस पर करने के बाद आपको गैलरी से एक फ़ोटो है वो सेलेक्ट कर लेना है। जैसे ही आप एक फ़ोटो सेलेक्ट कर लेते हैं और फिर आपको नीचे ऐड कैप्शन है उसमें आपको लिंक ऐड करना है। तो मैं एक लिंक है वो ऐड कर रहा हूँ। तो आप देख सकते हैं कि मैंने एक लिंक है ऐड कर दी है और स्टेटस है ये लगा रहा हूँ। तो मैंने है स्टेटस है वो लगा दिया है लिंक ऐड करके। आप देख भी सकते हैं स्टेटस के अंदर है जो लिंक है वो आपको देखने को मिलेगी। तो जैसे ही सामने वाला इस लिंक पर टैप करेगा तो वो सीधा इस लिंक पर पहुंच जाएगा। तो आप देख भी सकते हैं कि मैं इस लिंक पर टैप कर रहा हूं तो मुझे ऑप्शन मिल गए हैं कि कैंसिल या ओपन। सीधा ही ओपन करता हूं तो सीधा इस लिंक पर मैं पहुँच जाता हूँ। तो आप देख भी सकते हैं जैसे ही मैं ओपन करता हूँ लिंक के ऊपर पहुँच गया हूँ। मैं अपने चैनल की लिंक है मैंने डाली थी और सीधा चैनल पर मैं पहुँच गया हूँ। तो व्हाट्सएप के ये पांच फीचर है मैंने आपको बता दिए हैं। तो व्हाट्सएप के ये पांच फीचर थे, आपको पसंद आया तो लाइक ज़रूर करें। क्या आप इन फीचर के बारे में पहले जानते थे, नहीं जानते थे, तो आप कमेंट करके बता सकते हैं। सभी दोस्तों से रिक्वेस्ट है चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और वीडियो को दोस्तों तक शेयर ज़रूर करें। Thank you, धन्यवाद।